अस्सलाम वालेकुम public, hi guys, welcome back हो गया आप लोगों का एक और नई ब्रांड वीडियो के साथ। तो पब्लिक आज का वीडियो होने जा रहा है Legendary team title के बारे में। फाइनली गाइस हमारा जो अचीवमेंट है वो यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है और हमें जो टाइटल है वो मिल चुका है। तो यार बहुत ही ज़्यादा मुश्किल था, लेकिन मैंने जिस तरह से किया है आप लोगों को ट्रिक बताऊंगा, आप लोग भी इसको आसानी से कर सकते हो, वो भी विदाउट सेवन चिकन डिनर। सात चिकन डिनर के बगैर भी आप इस टाइटल को ले सकते हो। वो कैसे ले सकते हो कि अगर आपका कोई टीममेट या फिर आपका फ्रेंड सात चिकन डिनर एक साथ करता है तो उसको ये वाला जो ट्रॉफी है वो मिल जाता है। सात चिकन डिनर आप लोगों ने करने किसमें, सोलो में कर सकते हो, स्क्वाड में कर सकते हो, डुओ में कर सकते हो, लेकिन आपका रैंक है वो प्लेटियम से नीचे नहीं होना चाहिए और जो themed mode है उसके अंदर करने हैं। जैसा कि लिविक में थीम मोड है, सैनोक में है और है भाई यहाँ पे इरेंगल के अंदर। ये तीनों में अगर आप सात चिकन डिनर करते हो तो आपको ये वाला जो ट्रॉफी है वो मिल जाएगा। इसके बाद अब आप लोगों ने करना क्या है, अगर आप जिसके पास ट्रॉफी है वो तीन बंदों को यानी कि जो टाइटल है वो दिला सकता है। अब वो कैसे दिला सकता है, क्योंकि उसके पास आएगा भाई लेजेंडरी ट्रॉफी। अब ट्रॉफी से क्या होगा कि अगर उसके पास ट्रॉफी है तो तीन बंदों को और भी आएंगे, उनके साथ चिकन डिनर हो या ना हो, लेकिन उनको भी साथ में जो टाइटल है वो मिल जाएगा। आप लोगों ने ये इरेंगल पे ट्राई करना है, लिविक पे बिल्कुल भी आप लोगों ने ट्राई नहीं करना है। तो जैसे ही आप लोग मैच स्टार्ट करोगे आप लोगों को ये जो ड्रैगन बेल का ट्रायल है वो आप लोगों को नजर आ जाएगा। और अगर ये नजर नहीं आता तो आप समझो कि भाई ट्रायल एक्टिव नहीं है, ट्रॉफी अभी काम नहीं कर रहा। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो मैप के अंदर आप लोगों को तीन लोकेशन शो होंगे जहां पे आप जाके इसको एक्टिवेट कर सकते हो दो मिनट के अंदर। अगर दो मिनट के अंदर आप एक्टिवेट नहीं करोगे तो ये होगा कि इसका टाइम चला जाएगा, फिर आपको नेक्स्ट मैच के अंदर दोबारा से एक्टिवेट करना पड़ेगा। टाइटल आपका जो ट्रॉफी है वो ज़ाया नहीं होगा। तो आप लोगों ने क्या करना है, आप लोगों ने उस जगह पे उतर जाना है जिसके पास वो ट्रॉफी है। वहां पे जाने के बाद वो बंदा जाके इसको यहाँ पे एक्टिवेट कर देगा। अब यहाँ पे उस बंदे ने एक्टिवेट किया है, अभी तक आपका जो लोकेशन है वो एनिमी को नहीं गया है। जैसे ही आपके पास सात बाल आएंगे तभी आपका जो लोकेशन है वो आपके एनिमी को जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हो पब्लिक, यहाँ पे हमारा जो ट्रायल है वो एक्टिवेट हो चुका है। अब आप लोगों को ये जो बॉल है वो गेम के अंदर शो होना स्टार्ट हो जाएंगे। पहले आप लोगों को तीन बॉल नजर आ जाएंगे मैप के अंदर। आप लोगों ने तीनों बॉलों को इकट्ठा करना है। आप लोगों ने क्या करना है, एक बंदे के हाथ में देना है। ऐसा नहीं है कि भाई अलग अलग बंदे उठा लो, जैसे ही ये तीन बॉल उठाओ आप लोगों ने एक बंदे के हाथ में देना है। तो यहाँ पे देख सकते हो पब्लिक, हमारे पास जो ट्रॉफी है वो हमें नजर आ रहे हैं मैप के अंदर और मेरे जो टीममेट है इसको कलेक्ट करने में मसरूफ है। तो आप लोगों ने जल्दी से भाई इन ट्रॉफियों को उठा लेना है। तो यहाँ पे मैं एक ट्रॉफी की तरफ जाता हूँ और बाकी जो मेरे टीममेट है वो दूसरे ट्रॉफी उठा लेते हैं। तो मैं यहाँ पे इसको नाम दे रहा हूँ भाई ट्रॉफी का, लेकिन ये ड्रैगन बॉल्स है, सही है, इसको आप लोगों ने उठाना है। पहले आप लोगों को चार मिलेंगे, उसके बाद जैसे ही आप लोग वो चारों उठा लोगे उसके बाद जो तीन है वो आप लोगों को अलग लोकेशन पे दिखा देंगे। आपका जो फेज टू है वो स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हो दोबारा से यहाँ पे हमें जो ट्रॉफी है वो अलग लोकेशन पे दिखा रहा है, तो हमें ये भी उठाने। जैसे ही आप लोग तीन ट्रॉफी यानी कि चार ट्रॉफी उठा लो, वो जितने भी सारे ट्रॉफी है चारों ट्रॉफी आप लोगों ने एक ही टीममेट को देने हैं, ताकि अगर आप मर भी जाते हो तो वो टीममेट जाके shenron को एक्टिवेट कर सकता है। तो यहाँ पे देख सकते हो हमें चार ट्रॉफी मिल चुके हैं और हम जा रहे थे अब जो तीन और ट्रॉफी थे उनकी तरफ हम जा रहे थे। अब हमारे साथ यहाँ पे सीन क्या होता है वो आप लोगों ने चेक करना है। हम जाते हैं, पहला ट्रॉफी यहाँ से उठा लेता है मेरा जो टीममेट है वो हमें पहला ट्रॉफी तो भाई इजीली मिल जाता है। अब हमारे पास यहाँ पे सिर्फ हमें दो ट्रॉफियाँ चाहिए थे और हमारा जो अचीवमेंट था वो कंप्लीट की तरफ बढ़ रहा था। और यहाँ पे जो सीन होता है, मैं यहाँ पे जा रहा होता हूँ और मेरा जो टीममेट है वो भाई रुकता ही नहीं है। मैं यहाँ पे जैसे ही रुकता हूँ मुझे यहाँ पे एक बंदा सपोर्ट होता है और मैं अपना बग्गी रोक देता हूँ। मेरा भाई यहाँ पे पता नहीं मेरे पास एक ट्रॉफी भी, भी था और यहाँ पे मेरे भाई कहाँ पे टांग उठती है। मैं कहता हूँ अब ये होगा ही नहीं, अब मेरे से भाई गया ये अचीवमेंट। लेकिन भाई लक होता है तो फिर देखो ना क्या होता है। तो यहाँ पे दोनों बंदे मेरे पर रश करते हैं, लेकिन मेरा लक होता है मैं जीरो एचपी के अंदर भाई दोनों बंदों को यहाँ पे मार देता हूँ, तो टाफी हमारा बच जाता है। और मेरे जो टीममेट है वो यहाँ पे जाके सारे ट्रॉफी उठा लेते हैं, सिर्फ एक ही ट्रॉफी रहता था। तो यहाँ से मैं इनका लूट करता हूँ, इसके बाद यहाँ पे मैं जो गाड़ी है इसको उठा लेता हूँ। तो जैसे ही मैं गाड़ी उठाता हूँ और हमारा जो लोकेशन है वो रिवील हो जाता है, क्योंकि हमें सात क्वीन है वो मिल चुके हैं हमारा टीममेट। फिर आपके बाद जैसे ही आपको सात क्वीन मिलेंगे आपको लोकेशन ऐसा मिलेगा, वहां पे जाके आप लोगों ने shenron को एक्टिवेट करना है, इन ट्रॉफियों को आप लोगों ने लगा देना है। अगर आपका एक ही टीममेट के पास सातों ट्रॉफियां होंगे तो आपका एक ही टीममेट जाके लगा सकता है। और इसमें चिकन डिनर भाई नहीं करना है, जैसे ही आप लोग ट्रॉफी लगाओगे आपका चिकन डिनर हो जाएगा। जैसे ही आपके हाथ में सात ट्रॉफियां आ जाएंगे आपका लोकेशन रिवील हो जाएगा और बंदे आपको आके मार भी सकते हैं। और अगर वो एनिमी आपसे ट्रॉफियां लेके सही है ना shenron को एक्टिवेट करते हैं तो उनको भी जो ट्रायल है उनका भी कंप्लीट हो जाएगा, उनको भी टाइटल मिल सकता है। तो यहाँ पे आप लोगों को टाइमर है वो नजर आ रहा है कि भाई एक मिनट डेढ़ मिनट बाकी था और हमें इसको एक्टिवेट करके हमें टाइटल लेना था। आप लोगों ने जितने भी सारे ये जो ड्रैगन बॉल क्वीन है इनको आप लोगों ने एक ही टीममेट के हाथ में देना है, ताकि अगर आप लोग फाइट करते रहो आप लोग अपने टीममेट को उसको बचाना है, स्मोक करके आप लोगों ने कुछ भी करके बस आप लोगों ने उसको बचा के वो जैसे ही एक्टिवेट करेगा तो आपका चिकन डिनर हो जाएगा, सबको टाइटल मिल जाएगा। बस आप लोगों ने गौर करना है कि ट्रॉफियों को आप लोगों ने एक ही बंदे के हाथ में देना है। अब यहाँ पे देखो टाइमर चल रहा था और यहाँ पे जो टाइमर है वो सिर्फ यहाँ पे साठ सेकंड रह गए थे। आप लोगों ने सेकंड के ऊपर गौर करना है। और यहाँ पे मैं स्मोक वगैरह कर लेता हूँ, अगर कोई बंदा शंदा आ जाता है तो भाई लग जाते थे हमारे। तो सही है, यहाँ पे हमने स्मोक वगैरह किया। इसके बाद हम जाते हैं भाई इस ट्रायल के पास, क्योंकि हमारे पास अभी अलग अलग बंदों के पास थे तो यहाँ पे चारों बंदे हम एक साथ होते हैं।
अगर एक बंदे के पास सारे होंगे तो वो एक बंदा भी कर सकता है। तो यहाँ पे हम कर देते हैं भाई एक ही बंदे के है, सही है ना, चारों बंदे एक साथ इसको एक्टिवेट करते हैं। पहले यहाँ पे तीन सेकंड रह गए थे, एक सेकंड, और यहाँ पे मेरे पास ऑप्शन आ गया था क्योंकि मेरे पास भी एक बॉल पड़ा हुआ था। तो यहाँ पे मैं इसको एक्टिवेट कर देता हूँ। आप लोग जैसे ही एक्टिवेट करोगे, यहाँ पे देखो बंदे इकतालीस अलाइव है, सही है। और यहाँ पे देखो जैसे ही इकतालीस बंदे अलाइव है और हमारा जो यहाँ पे चिकन डिनर है वो हो जाता है। तो कोई आप लोगों ने चिकन डिनर नहीं करना है, जैसे ही आप shenron को एक्टिवेट करते हैं तो आपका चिकन डिनर भी हो जाएगा और आपको जो टाइटल है वो भी मिल जाएगा। और इस तरह का आपको इफेक्ट आएगा कि आपका जो Dragon Ball का ट्रायल है वो कंप्लीट हो चुका है। तो फाइनली ये देखो पब्लिक कंप्लीट हो चुका है। बहुत ही आसान तरीका मैंने आप लोगों को बताया है, इससे भाई आसान कोई भी ट्रिक नहीं है, बिल्कुल आसानी से आप इसको कर सकते हो। अगर आपके टीममेट्स के पास कोई यानी कि वो सात चिकन डिनर कर लेता है, उसके पास ट्रॉफी मौजूद है। तो यहाँ पे हम आ जाते हैं भाई लॉबी, हमारे पास हमने टोटल तीन से चार बंदों को ये करा के दिया था, यानी कि पाँच से छः बंदों का हो गया था। हमने तीन से चार ये जो ट्रायल है वो कंप्लीट किए थे। तो यहाँ पे हम लॉबी में आ जाते हैं, इसको कंटिन्यू कर देते हैं। और जैसे ही मैं यहाँ पे लॉबी कर देता हूँ, अब आप लोगों ने सीन चेक करना है। मैं बस लॉबी आ जाता हूँ, मेरे मज़े हो जाते हैं और मेरा जो टाइटल है वो मुझे मिल जाता है। तो पब्लिक यही था आज का वीडियो। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को आप लोगों ने लाइक कर देना है और चैनल पर नए हो तो मस्त सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑल पे लाजमी करें ताकि हर नए आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच सके। मिलते हैं एक और नई ब्रांड वीडियो के साथ। आज के लिए इतना ही। अल्लाह हाफिज़ दोस्तों।